जब से भाजपा की सरकार आई है, लोग लगातार सवाल उठाते जा रहे कि जो भी भाजपा के खिलाफ आवाज़ उठाता है उसकी आवाज़ को दबा दिया जाता है। और ऐसे ही आरोप अब बिहार की लोक गायिका Neha Singh Rathore की तरफ से लगाए जा रहे हैं और Neha Singh Rathore के समर्थकों द्वारा भी लगाए जा रहे हैं। आपको बता दें कि जहां दो दिन पहले ही अखिलेश यादव ने संसद में भी यह मुद्दा उठाया था और अब फिर विवादों में आ गया है। आपको बता दें कि इसके पीछे का कारण क्या है। जिस तरह आपको पता कि दो तीन दिन पहले ही Neha Singh Rathore के यूपी Me Ka Ba सीजन टू पर विवाद खड़ा हो गया था और पुलिस ने उनको ये पास नोटिस भेज दिया था और तीन दिन में जवाब भी मांगा था। आपको बता दें कि अब फिर Neha Singh Rathore के पति को लेकर एक नया मुद्दा खड़ा हो गया है। जी हाँ दोस्तों, चर्चित गाना यूपी Me Ka Ba गाने वाली सिंगर Neha Singh Rathore की मुश्किलें कम होने का नाम ही नहीं ले रही है। हाल ही में Uttar Pradesh Police ने लोक गायिका Neha Singh Rathore को नोटिस थमाया था। उन पर अपने गाने के जरिए तनाव और अशांति फैलाने का आरोप लगा था। तो अब उनके पति हिमांशु सिंह को नौकरी से इस्तीफा देने के लिए कहा गया है। हिमांशु सिंह आईएएस परीक्षा की तैयारी करवाने के लिए मशहूर drishti ias कोचिंग इंस्टीट्यूट में जॉब करते थे। The print की खबर के अनुसार हिमांशु ने खुद इस बात की पुष्टि की है। दिल्ली के मुखर्जी नगर स्थित अपने आवास पर मौजूद हिमांशु सिंह ने गुरुवार को the print से बातचीत करते हुए कहा कि पहले से कुछ बातें हो रही है, लेकिन अब नेहा के साथ हुई घटना के बाद मुझे drishti ias से इस्तीफा देने के लिए कहा गया है। अपने हाथ में कलम दिखाते हुए हिमांशु सिंह ने कहा, मैं अपना इस्तीफा लिख रहा हूं। उन्होंने कहा कि यह कोई संयोग नहीं है कि पुलिस ने उनकी पत्नी को नोटिस भेजा और फिर कुछ ही दिनों बाद उन्हें इस्तीफा देने के लिए कह दिया गया। हिमांशु सिंह इस कंपनी की सोशल मीडिया टीम से जुड़े थे। हालांकि अभी drishti ias की तरफ से इस पर कोई भी प्रतिक्रिया नहीं मिल सकी है। Neha Singh Rathore ने हाल ही में यूपी Me Ka Ba का टू सीजन गाया था। इस गाने को लेकर उन्होंने 16 फरवरी को सोशल मीडिया पर शेयर किया था। गाने के इस वीडियो में उन्होंने यूपी की योगी आदित्यनाथ सरकार से व्यंग्यात्मक अंदाज में तीखे सवाल पूछे थे। Kanpur Dehat में महिला और उसकी बेटी की हाल में हुई मौत को लेकर यह सवाल पूछा गया था। दरअसल Kanpur Dehat में अतिक्रमण के खिलाफ अभियान के दौरान एक महिला और उसकी बेटी की जिंदा जलकर मौत हो गई थी। इस घटना को लेकर काफी हंगामा भी मचा था। सरकार ने इस मामले में जांच के लिए दो सदस्यीय एसआईटी बनाई थी। Neha Singh Rathore ने कहा था कि मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मुझे इस मुद्दे पर बोलना चाहिए, लेकिन पुलिस को लगा कि इससे समाज में तनाव बढ़ेगा, इसलिए उन्होंने मुझे नोटिस दिया है। आपको बता दें कि जहां विपक्ष Neha Singh Rathore और उनके पति के समर्थन में है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी और पुलिस Neha Singh Rathore पर आपत्ति जता रही है। आपको बता दें कि सोशल मीडिया पर आए दिन Neha Singh Rathore के नए नए गाने रिलीज होते हैं और एक सीधी सादी अंदाज में गाने वाली Neha Singh Rathore विवादों में अक्सर आती रहती है। वो कभी बिहार पर सवाल उठाती है, कभी दिल्ली पर सवाल उठाती है, तो कभी यूपी पर सवाल उठाती है। Neha Singh Rathore लगातार चर्चा का विषय बनी हुई है और अब जब से यूपी पुलिस ने उनको नोटिस थमाया है, उसके बाद से तो हर एक विपक्ष का नेता Neha Singh Rathore के साथ खड़ा हुआ नजर आ रहा है। दोस्तों, इस पर आप क्या कहते हैं, अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों, देखते रहिए Sach Ki Aawaz. दोस्तों, अगर आप ये वीडियो हमारे फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो यहाँ क्लिक करके फॉलो करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें। अगर दोस्तों आप यह हमारी वीडियो यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो कृपया करके इस लाल बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और साथ में इस बेल आइकन पर भी क्लिक करें।